Hello friends, welcome to Nagpal Investments. आज की इस Video में हम kotak bluechip fund का कंप्लीट फंड review करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये एक लार्ज कैप फंड है, यानी इसमें जो मेजर पैसा इन्वेस्टमेंट होता है वो इंडिया के जो फर्स्ट हंड्रेड स्टॉक्स हैं, हंड्रेड कंपनीज हैं, उनमें होता है। तो हम इसका पूरा रिव्यू करने वाले हैं, आप Video को एंड तक देखिएगा। मेरा नाम पुनीत नागपाल है, बाय प्रोफेशन मैं एक Certified Financial Planner हूं। अगर आप हमारे Channel पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि kotak bluechip fund start हुआ था 29 दिसंबर 1998 को और इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट हो चुका है 3766 करोड़ रुपीस का, यानी टोटल इसमें इतना पैसा इस टाइम इन्वेस्टेड है। फंड मैनेजर की बात करें तो मिस्टर हरीश कृष्णन इसके फंड मैनेजर हैं, जो कि 2014 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। लगभग आठ साल से इसको फंड वो मैनेज कर रहे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं। अगर आप one time lump sum investment कर रहे हैं तो थाउजेंड, एडिशनल इन्वेस्टमेंट टॉपअप करते हैं तो थाउजेंड और एसआईपी यानी मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है, जैसा कि किसी भी म्यूचुअल फंड की स्कीम में नहीं होता है। चलिए अब इसकी पास्ट रिटर्न्स देख लेते हैं कि कैसे अगर किसी ने वन टाइम यानी लमसम इन्वेस्टमेंट किया है तो कैसे फंड ने रिटर्न्स दिए हैं as comparison to its category average. जो लार्ज कैप के जो बाकी फंड्स हैं उनकी एवरेज निकाल के जो कैटेगरी की रिटर्न है उसको हम फंड के रिटर्न से कंपेयर करने वाले हैं। लास्ट वन ईयर की बात करें तो kotak bluechip fund ने 14.53% रिटर्न दिया है, वहीं कैटेगरी एवरेज में 13.48% का रिटर्न आया है। टू इयर्स की बात करें तो kotak bluechip fund ने 20.57% का रिटर्न दिया है, कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा, कैटेगरी एवरेज में 18.6% का रिटर्न आया है। थ्री इयर्स की बात करें तो kotak bluechip fund में 19.61% और कैटेगरी एवरेज में 17.43% का रिटर्न मिला है। फाइव इयर्स में फंड में 14.17% का रिटर्न आया है और कैटेगरी एवरेज में 13.24% का रिटर्न आया है। टेन इयर्स की बात करें तो kotak bluechip fund में 13.75% का रिटर्न मिला है, वहीं कैटेगरी एवरेज में 13.03% का रिटर्न मिला है। चलिए अब इसके एसआईपी यानी मंथली इन्वेस्टमेंट किसी ने किया है 1000 पर मंथ का, तो रिटर्न देख लेते हैं क्या कॉर्पस बना है और क्या रिटर्न मिला है। एक साल पहले किसी ने स्टार्ट किया है तो बारह हजार रुपये का बारह हजार छह सौ सत्तावन रुपीज बने हैं, टेन पॉइंट टू टू परसेंट का रिटर्न आया है। टू इयर्स पहले किसी ने एसआईपी स्टार्ट करी थाउजेंड की तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का thirty one thousand five forty six बना है कॉर्पस और रिटर्न मिला है twenty eight point six two percent का। लास्ट थ्री इयर्स पहले किसी ने एसआईपी स्टार्ट करी तो fifty thousand four hundred three rupees का कॉर्पस बना है, twenty three point zero four percent का रिटर्न आया है kotak bluechip fund में।
लास्ट फाइव इयर्स की बात करें तो डिपॉजिट हुआ वन थाउजेंड के हिसाब से सिक्सटी थाउजेंड और वैल्यू बना है ninety one thousand four thirty one, return आया sixteen point eight three percent. Last ten years की बात करें तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड गया वन थाउजेंड की एस I P के हिसाब से और two lakh fifty eight thousand six hundred seventeen rupees बने, यानी धीरे धीरे दिया हुआ हमारा पैसा डबल हो गया है म्यूचुअल फंड के kotak bluechip fund में। वहीं अगर हम किसी भी और इंस्ट्रूमेंट में एफडी वगैरह में डिपॉजिट करते हैं तो फाइव सिक्स परसेंट से ऊपर का रिटर्न नहीं मिलता है, यहाँ पे मिला है फोर्टीन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट का। बस ध्यान देने वाली बात ये होती है फ्रेंड्स कि आप लंबे लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करिए, पाँच सात साल मिनिमम टाइम लेके चलिए। तो चलिए और इस फंड के बारे में जान लेते हैं। इसमें जो लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्टमेंट है वो है 70.34%, क्योंकि ये एक लार्ज कैप ओरिएंटेड फंड है। मिड कैप की बात करें तो हम जो मीडियम शेयर्स हैं उसमें 10.56% का एक्सपोजर है और स्मॉल कैप में थोड़ा सा 4.87% का एक्सपोजर है। अब बात कर लेते हैं टैक्सेशन की। अगर आप एक साल से पहले अपना पैसा विड्रॉ कर लेते हैं तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगता है, अगर आपको प्रॉफिट हुआ है तो 15% के हिसाब से। अगर आप एक साल होल्ड करते हैं अपना पैसा और फिर विड्रॉ करते हैं तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है टेन परसेंट, लेकिन पहला एक लाख का गेन एक फाइनेंशियल ईयर में टैक्स फ्री है, उसके ऊपर अगर आपको गेन हुआ है तो टेन परसेंट का टैक्स लगता है। इसमें फ्रेंड्स टोटल 56 स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट है और जो टॉप के 10 स्टॉक्स हैं kotak bluechip fund में वो है 47.38% का एक्सपोजर रखते हैं। टॉप के थ्री सेक्टर्स की बात करें तो 55.89% का एक्सपोजर है इसमें। चलिए पोर्टफोलियो और देख लेते हैं। इसके टॉप के फाइव स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। Reliance Industries, ICICI Bank, Infosys, HDFC Bank, TCS जैसी कंपनीज हैं जो टॉप के फाइव स्टॉक्स हैं। टोटल पहले पांच स्टॉक्स में 32.2% का इन्वेस्टमेंट है। अब टॉप फाइव सेक्टर्स देख लेते हैं। फाइनेंशियल सेक्टर में 29.87%, टेक्नोलॉजी सेक्टर में 15.65%, एनर्जी सेक्टर में 10.38, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 7.85 और एफएमसीजी में 7.27% का एक्सपोजर है। टोटल टॉप के फाइव सेक्टर्स में 71% का एक्सपोजर है। चलिए अब कुछ रिस्क रेशियोज देख लेते हैं kotak bluechip fund में, जिसको हम कंपेयर करेंगे फंड को कैटेगरी एवरेज से अगेन, जिससे पता लगेगा कि इसमें कितना रिस्क लिया गया है, उस हिसाब से ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। रिटर्न्स तो हमने देख ही लिए हैं कि अच्छे हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन देखें तो कैटेगरी एवरेज से थोड़ा सा ज़्यादा है। स्टैंडर्ड डेविएशन दोस्तों बताता है कि स्कीम में कितना वॉलेटिलिटी है, कितना रिस्क है, तो थोड़ा सा कह सकते हैं कैटेगरी एवरेज के मुकाबले हल्का सा ज़्यादा इसमें रिस्क है। शार्प रेशियो बताता है दोस्तों कि फंड जो है कि कितना ज़्यादा रिटर्न दे रहा है रिस्क फ्री एसेट यानी एफडी वगैरह के मुकाबले कितना ज़्यादा रिटर्न दे रहा है। तो कैटेगरी एवरेज से इसका शार्प रेशियो ज़्यादा है, उससे पता लग रहा है कि फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अल्फा से दोस्तों पता लगता है कि बेंचमार्क को कितना बीट कर रहा है फंड, और अल्फा भी इसका कैटेगरी एवरेज से काफ़ी अच्छा है, तो इससे ही पता लग रहा है कि फंड काफ़ी अच्छा है, आप इसमें इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching friends.